हे दोस्तों welcome to our channel Stock Market India. आप अगर चैनल में नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर द जेन्युइन इन्फॉर्मेशन और आपका कोई क्वेरीज है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों आज है 8 जनवरी 2021 और आज की डेट पे टीसीएस का एक जो आईटी सेक्टर का दिग्गज कंपनी है पूरा विश्व में, ये टीसीएस का क्वार्टर थ्री का नतीजा आ चुका है दोस्तों। और नतीजा दोस्तों विस्फोटक नतीजा हुआ है ईयर ऑन ईयर पे, और साथ में खुशखबरी यह है कि dividend भी डिक्लेयर किया। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों चलिए इस वीडियो में हम ये पूरा का पूरा रिजल्ट बारीकी से चर्चा करेंगे और उसके साथ साथ टीसीएस में आपका आगे का रणनीति क्या होगा इसके ऊपर भी पूरा डिस्कस करेंगे। तो प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप किए पूरा अंत तक देखना ताकि आपको अच्छे से समझ आए। तो दोस्तों अगर आपके पास TRADING करने के लिए DEMAT ACCOUNT नहीं है तो UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में DEMAT ACCOUNT ओपन कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका DEMAT ACCOUNT बन जाएगा। तो दोस्तों चलिए सबसे पहले हम नतीजे के ऊपर आ चुका हूं और सबसे पहले हम इसका dividend देख लेंगे, उसके बाद हम सीधा रिजल्ट पे चलेंगे। यहाँ पे देखिए जो dividend डिक्लेयर किया छः रुपये पर शेयर के ऊपर यहाँ पे dividend दिया। जैसे कि आपको पता है कि टीसीएस का जो शेयर है वो उसका फेस वैल्यू एक रुपये है, यानी एक रुपये फेस वैल्यू के ऊपर छः रुपये का dividend दिया, यानी छः सौ परसेंट dividend दिया है। उसके बाद दोस्तों dividend का हम देख लेंगे रिकॉर्ड डेट क्या है, dividend आपके बैंक अकाउंट में कब यहाँ पे आएगा। यहाँ पे देखिए जो रिकॉर्ड डेट सेट किया सैटरडे, सैटरडे 16 जनवरी, ठीक है, ये रिकॉर्ड डेट है, 16 जनवरी dividend के लिए रिकॉर्ड डेट है। यानी आपको अगर dividend चाहिए, टीसीएस का dividend चाहिए तो आपको 14 जनवरी डेट याद रखना दोस्तों, 14 जनवरी या तो उसके पहले आपको टीसीएस का शेयर खरीदारी कर लेना चाहिए, तभी आपको dividend मिलेगा। अगर आप 15 जनवरी खरीदा तो आपको dividend नहीं मिलेगा, क्योंकि 15 जनवरी इसका एक्स डेट है, ठीक है। तो ध्यान देना दोस्तों, 14 जनवरी या तो उसके पहले आपको यहाँ पे टीसीएस का, अ, शेयर खरीद लेना चाहिए अगर आपको dividend चाहिए। तो दोस्तों चलिए सबसे अभी हम रिजल्ट के ऊपर चलते हैं। अ, सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है नतीजा क्वार्टर थ्री रिजल्ट का कंसोलिडेटेड रिजल्ट, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे जितने भी नंबर्स है सारे इन करोड़ पे है। यहाँ पे हम ये है दिसंबर 2020 का रिजल्ट, यह है सितंबर 2020 का रिजल्ट यानी अगला क्वार्टर का, और ये है दिसंबर 2019 का रिजल्ट, ठीक है, यानी लास्ट ईयर दिसंबर क्वार्टर का। यहाँ पे हम ये तीनों क्वार्टर को एक साथ कंपेयर करेंगे। मैं पेज को थोड़ा जूम कर लेता हूँ, यहाँ पे आपको देखने में मदद मिलेगा, ठीक है। थोड़ा सा फेड है दोस्तों, ठीक ठाक आप थोड़ा ध्यान से देखना। सबसे पहले टोटल इनकम, अब टोटल इनकम कहाँ से आता है? Revenue from operation and others income को ऐड करके होता है टोटल इनकम। तो इस क्वार्टर में जो टोटल इनकम हुआ है टीसीएस का बयालीस हजार सात सौ छह करोड़ का, जो कि लास्ट क्वार्टर यानी सितंबर 2020 में हुआ था इकतालीस हज़ार उनचास करोड़ रुपए का। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि total income quarter on quarter पे जंप हुआ है। उसके बाद दोस्तों अगर आप ईयर ऑन ईयर पे बात करोगे, यानी लास्ट ईयर 2019 दिसंबर क्वार्टर में कंपनी का टोटल इनकम हुआ था चालीस हज़ार छः सौ बहत्तर करोड़ का, यानी सीधा सीधा ईयर ऑन ईयर पे ज़बरदस्त जंप देखने को मिला। इसके बाद जो दोस्तों नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट वह है टोटल एक्सपेंसेस, यानी कंपनी का खर्चा क्या हुआ है, कितना हुआ है। तो इस क्वार्टर यानी दिसंबर 2020 में कंपनी का टोटल एक्सपेंसेस हुआ है तीस हज़ार आठ सौ इकतीस करोड़ रुपए का, और जो लास्ट क्वार्टर यानी सितंबर 2020 का टोटल एक्सपेंसेस हुआ था उनतीस हज़ार छः सौ बीस करोड़ का, यानी यहाँ पे आप देख सकते हो कि टोटल इनकम बढ़ने के साथ साथ टोटल एक्सपेंसेस भी थोड़ा सा बढ़ गया है। और लास्ट ईयर यानी 2019 दिसंबर क्वार्टर में कंपनी का टोटल एक्सपेंसेस हुआ था उनतीस हज़ार आठ सौ अस्सी करोड़ रुपए का। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ईयर ऑन ईयर पे भी थोड़ा सा एक्सपेंस एक्सपेंसेस बढ़ गया है। उसके बाद दोस्तों देखिए total income and total expenses, इन दोनों को सब्सट्रैक्ट करोगे तो जो बचेगा वो उसे बोलते हैं प्रॉफिट बिफोर टैक्स, ठीक है, यानी जो प्रॉफिट हुआ है उसके ऊपर अभी भी टैक्स ऐड नहीं किया गया, उसे बोलते हैं प्रॉफिट बिफोर टैक्स। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो प्रॉफिट बिफोर टैक्स, यहाँ पे देखिए profit before tax exceptional item and tax, profit before tax हुआ है ग्यारह हज़ार छः सौ बिरानबे करोड़ रुपए, और जो लास्ट क्वार्टर में हुआ था सितंबर 2020 की क्वार्टर में ग्यारह हज़ार दो सौ पचपन करोड़ का, यानी प्रॉफिट बिफोर टैक्स बढ़ गया है। और जो लास्ट ईयर यानी ईयर ऑन ईयर पे 2019 दिसंबर क्वार्टर में कंपनी का प्रॉफिट बिफोर टैक्स आया था दस हज़ार पाँच सौ उनसत्तर करोड़ रुपए का, यानी यहाँ पे ईयर ऑन ईयर पे बढ़िया जंप देखने को मिला। उसके बाद दोस्तों टैक्स देने के बाद जो बचता है उसे बोलते हैं नेट प्रॉफिट या तो प्रॉफिट फॉर द पीरियड. जो मेन चीज़ है दोस्तों वो हम अभी देखेंगे। ये देखिए प्रॉफिट फॉर द पीरियड, ठीक है। तो इस क्वार्टर में जो कंपनी का नंबर आया प्रॉफिट का, नेट प्रॉफिट हुआ है आठ हज़ार सात सौ सत्ताईस करोड़ रुपए का, जो कि लास्ट क्वार्टर यानी सितंबर 2020 में कंपनी का नेट प्रॉफिट हुआ था सात हज़ार पाँच सौ चार करोड़ रुपए का, यानी सीधा सीधा बढ़िया जंप देखने को मिला है क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे। अगर ईयर ऑन ईयर के अगर मैं बात करूं, लास्ट ईयर 2019 दिसंबर क्वार्टर में कंपनी का नेट प्रॉफिट हुआ था 8,143 करोड़ रुपए का। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ईयर ऑन ईयर पे भी बढ़िया जंप देखने को मिला है। अगर आप परसेंटेज वाइज कैलकुलेट करोगे तो ईयर ऑन ईयर पे ऑलमोस्ट सेवन परसेंट की जंप दिखाई देगा, शानदार। और उसके साथ साथ कंपनी ने dividend भी डिक्लेयर किया है छः रुपए का। चलिए अब हम देख लेते हैं कंपनी का ईपीएस यानी अर्निंग पर शेयर पे कैसा चेंजेस हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं फेस वैल्यू के ऊपर यहाँ पे देखिए, सबसे पहले यहाँ पे देखिए dividend का भी यहाँ पे दे दिया है कि छः रुपये का dividend डिक्लेयर किया, जो लास्ट क्वार्टर में dividend दिया था बारह रुपये का, and last year December quarter में दिया था पाँच रुपये का dividend.
देखिए, बढ़ने के साथ साथ यहाँ पे कंपनी का अर्निंग पर शेयर भी बढ़ गया है, यानी ईपीएस। कंपनी का जो ये क्वार्टर यानी दिसंबर 2020 में अर्निंग पर शेयर है 23.19% का, जो कि लास्ट क्वार्टर यानी सितंबर 2020 में था 19.93% का। यानी यहाँ पे देख सकते हो कि प्रॉफिट बढ़ने के साथ साथ यहाँ पे ईपीएस भी बढ़ गया है। और लास्ट ईयर यानी 2019 दिसंबर क्वार्टर में कंपनी का ईपीएस था 21.63 का। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ईयर ऑन ईयर पे भी यहाँ पे ईपीएस बढ़ चुका है। तो दोस्तों अब हम चलिए ये जो अभी टोटल इनकम कहाँ से जनरेट हुआ है, कौन कौन सा ऑपरेशन से यहाँ पे जनरेट हुआ वो भी हम देख लेते हैं। रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, यहाँ पे देखिए revenue by the industry practice. सबसे पहले banking and finance service and institution insurance, वहाँ से इस क्वार्टर में जो आया है नंबर 16,655 करोड़ का कमाई। उसके बाद दोस्तों मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर से आया है 4,027 करोड़ का इनकम। उसके बाद रिटेल एंड कंज्यूमर बिजनेस से आया है 6,546 करोड़ का। उसके बाद communication media and technology sector से आया है 6,980 करोड़ का टोटल इनकम और आदर्श इनकम 7,807 करोड़ का मिला के टोटल जो टोटल इनकम हुआ है कंपनी का 42,015 करोड़ रुपए का। तो दोस्तों हमने देख लिया रिजल्ट, कंपनी का dividend देख लिया, कंपनी का ईपीएस भी देख लिया। अब चलते हैं आज का कैसा शेयर का मूवमेंट रहा टीसीएस के उसके ऊपर। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आज का आज लगभग 3% की बढ़िया तेज़ी देखने को मिला टीसीएस को। मैं कल इसके ऊपर टीसीएस के ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ और आपको क्लियर कट कहा था कि अगर आपको टीसीएस का शेयर 3000 के आसपास मिलता है आप खरीद लेना। और आज की डेट पे आप देख सकते हो कि कितना बढ़िया सा जंप लगाया, क्योंकि ये रिजल्ट पहले से प्रेडिक्ट किया था बड़े-बड़े एक्सपर्ट एनालिसिस ने कि बढ़िया रिजल्ट आएगा कंपनी का। सबसे पहले यहाँ पे देखिए, अगर आपको इसमें बाइंग करना है दोस्तों, मैं बोलूँगा इसका जो बेस्ट बाइंग लेवल है तीन हज़ार रुपये से तीन हज़ार एक सौ यानी इकतीस सौ रुपये, ये लेवल के बीच में अगर आपको टीसीएस का शेयर मिले तो आप खरीद लेना। क्योंकि देखिए टीसीएस जैसे कंपनी जो कि वर्ल्ड का one of the best company में से आता है आईटी सेक्टर का, और इंडिया का तो सबसे बड़ा कंपनी है आईटी सेक्टर का, ये कंपनी का share price अगर आपको मिलता है थोड़ा सा बेस्ट बाइंग लेवल पे, आपको ये मौका गंवाना नहीं चाहिए। देखिए कंपनी कितना शानदार रिटर्न दिया अपने शेयर होल्डर को, कभी रुका नहीं, ठीक है। और आईटी सेक्टर का कंपनी दोस्तों फ्यूचर के लिए बहुत ही बढ़िया है। लगभग बारह, यहाँ पे देखिए लगभग 12 लाख करोड़ के आसपास इसका मार्केट कैपिटल है, जहाँ पे पी रेशियो देखिए नॉर्मल है 38.23, उतना खास नहीं है, मतलब ज़्यादा नहीं है, महंगा नहीं है। dividend भी दमदार देता है, 1.28% का dividend है। और क्या चाहिए दोस्तों एक कंपनी में, इतना बढ़िया कंपनी, इतना बढ़िया स्टॉक। चलिए आज का कारोबार भी देख लेते हैं एनएसई की वेबसाइट पे। आज share price open हुआ था तीन हज़ार नब्बे रुपये पे, हाई टच किया तीन हज़ार एक सौ अट्ठाईस रुपये पे, लो टच किया तीन हज़ार साठ रुपये पे। यहाँ पे भी आपको खरीदने का मौका था। जो एडजस्टेड क्लोजिंग प्राइस है तीन हज़ार एक सौ बीस रुपये पे, लगभग तीन परसेंट की बढ़िया तेज़ी। बट एक चीज़ मुझे यहाँ पे शॉकिंग लगा कि इतने बढ़िया नतीजे के बाद भी लगभग एक लाख के ऊपर एक लाख बीस हज़ार शेयर यहाँ पे बाइंग सेलिंग साइड में यहाँ पे एम ऑर्डर लगा हुआ है।
उसके बाद दोस्तों आज का कारोबार total number of quantity trade हुआ है अट्ठावन लाख उन्नासी हज़ार शेयर का क्वांटिटी, उनमें डिलीवरी उठाया गया है दोस्तों सत्रह लाख चौवन हज़ार क्वांटिटी का शेयर और डिलीवरेबल परसेंटेज है 29.85%। तो दोस्तों एट द एंड मैं आपको यही बोलूँगा कि देखिए कंपनी नो डाउट बहुत ही शानदार कंपनी है और आपको अभी भी टाटा, अ, टीसीएस का जो प्राइस है वो अभी भी इसका बेस्ट बाइंग लेवल के आसपास है। अगर आपको तीन हज़ार रुपये के आसपास मिलते हैं तो आप यहाँ पे थोड़ा थोड़ा करके शेयर खरीद लेना, क्योंकि लॉन्ग टर्म के लिए ये सब शेयर बहुत ही बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है दोस्तों। टाटा, टीसीएस, रिलायंस, इन्फोसिस इस टाइप का शेयर। और दूसरी बात ये निफ्टी फिफ्टी में आने वाला स्टॉक है, ठीक है, तो ये मौका आपको गंवाना नहीं चाहिए। तो दोस्तों होपफुली आपको समझ आ गया। आपके साथ मैंने यहाँ पे पूरा नतीजा प्रेजेंट किया रिव्यू के साथ, साथ में आपको क्या आगे का रणनीति है वो भी आपके साथ प्रेजेंट किया। आपके पास अगर शेयर है तो आप यहाँ पे होल्ड करना बेटर रहेगा। तो दोस्तों वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड वीडियो को एक लाइक करके एनकरेज करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।